कैसे हो मेरे दोस्तों, आप सभी का मेरी YouTube channel Flying Keyur में एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। अगर आप मेरी इस चैनल पे पहली बार आए हो तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करो, इस वीडियो को लाइक करो और जितना हो सके उतना शेयर करो, जिससे इस वीडियो की महत्वपूर्ण बातें सब किसी के पास पहुंचे। तो आज के इस एपिसोड में हम जानेंगे कंधे रिलेटेड यानी कि Shoulder Related yoga के बारे में। तो ये Shoulder Related yoga का दूसरा एपिसोड है जिस जिसमें हम एक पर्टिकुलर योग के बारे में बात करेंगे और जानेंगे कि ये योग कैसे किया जा सकता है, उसके कौन-कौन से फायदे हैं और ये ये योग करने से पहले और यो, ये योग करने के बाद कौन से महत्वपूर्ण आसन है जो हमें करने चाहिए। तो चलो शुरू करते हैं आज के योग के बारे में। तो आज का आ, इस एपिसोड का योग है गोमुखासन। गोमुखासन का नाम दो शब्दों पर रखा गया है, गरु और मुख। गरु यानी गाय और मुख यानी चेहरा। गोमुखासन को यह नाम इसलिए दिया गया है क्योंकि इस आसन में आपके जांघ और पिंडली गाय के चेहरे के समान मुद्रा में होती है, पीछे की ओर चौड़ा और सामने की तरह पतला। इस लेख में यानी कि इस एपिसोड में मैं आपको गोमुखासन के तरीकों को समझाऊंगा और उसके होने वाले स्वास्थ्य लाभों के बारे में भी बताऊंगा। साथ ही साथ इस आसन से जुड़ी सावधानियां भी कौन-कौन सी है उसके बारे में भी आपको बताने वाला हूँ। तो इस एपिसोड में हम जानेंगे गोमुखासन करने से पहले कौन से आसन हमें करने चाहिए, गोमुखासन के कौन-कौन से फायदे हैं और गोमुखासन करने का सही तरीका कौन सा है और गोमुखासन करने के बाद हमें कौन से आसन करने चाहिए। तो चलो शुरू करते हैं। आ, गोमुखासन करने से पहले हमको कौन से आसन करने चाहिए। तो गोमुखासन करने से पहले हमें बुद्ध कोणासन करना चाहिए, वीरासना करना चाहिए, तितली आसन करना चाहिए और सुप्त पादांगुष्ठासन करना चाहिए। अब हम जानेंगे गोमुखासन के फायदे क्या है। गोमुखासन के फायदे इस प्रकार है, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। जांघों, कुल्हों, ऊपरी पीठ, ऊपरी बाह और कंधों के मांसपेशियों को मजबूत बनाने के लिए गोमुखासन बहुत ही अच्छा है। विश्राम करने के लिए गोमुखासन एक उत्कृष्ट आसन है। यदि 10 मिनट या अधिक के लिए आप इसका अभ्यास करते हैं तो यह थकान, तनाव, चिंता को कम कर देगा। ध्यान रहे कि अभ्यास की अवधि धीरे-धीरे बढ़ाई जाए क्योंकि उसके नुकसान भी हो सकते हैं। यह गुर्दों के उत्तेजित करता है और दीर्घ आयु में भी मद, में मधुमेह की शुरुआत होने की संभावना कम कर देता है। यह पीठ दर्द, स्नायु दर्द, गठिया और कंधे और गर्दन को सामान्य कठोरता से राहत देता है, छाती को खोलता है और आपके पोस्चर या सामान्य बैठक और खड़े होने की मुद्रा को सुधार में लाता है। यह पैर में ऐंठन को कम करता है और पैर की मांसपेशियों को भी मजबूत करता है। अभी हम जानेंगे गोमुखासन करने का सही तरीका क्या है। तो सबसे पहले आपको सुखासन में बैठ जाना है, अपने पैरों को आगे बढ़ा देना है, फिर बाएं टांग को मोड़ मोड़े और शरीर के करीब खींच ले। अपने दाहिने घुटने को उठाइए और बाएं पैर को दाहिने जांघों के नीचे टिका ले ताकि वह नितंब को छू सके। बाद में अपने दाहिने टांग को शरीर की ओर खींचे और बाएं जांघ के ऊपर इसे घुमा कर रख ले ताकि ये पैर जमीन पर टिका हो रहे। बाएं हाथ को पीठ पर टिकाए और दाहिने हाथ को उठाकर कंधे के ऊपर से जाकर पीठ पर टिकाए। बाद में बाएं हाथ का पिछला हिस्सा रीढ़ की हड्डी पर टिका होना चाहिए, जबकि दाहिने हाथ की हथेली रीढ़ की हड्डी पर टिकी होनी चाहिए। उसके बाद अब पीठ के पीछे ही दोनों हाथों को एक दूसरों से पकड़ने की कोशिश करें। अब उसके बाद दाहिने हाथ को सिर के पीछे ले आए ताकि सिर हाथ के अंदर के भाग को छू सके। इसके बाद रीढ़ की हड्डी एकदम सीधी होनी चाहिए और सिर आगे की ओर बिल्कुल नहीं होना चाहिए। आंखें बंद कर ले। इस मुद्रा में आप दो मिनट तक रहिए और आप आस और उसके बाद आसन से बाहर निकालने के लिए हाथ को खोले और टांगों को सीधा कर ले और दूसरी तरफ दोहराइए। तो इसके बाद आपको मैं एनिमेटेड वीडियो दिखाऊंगा जो ये आसन कैसे करते हैं उसका आपको ख्याल आ जाएगा। अब हम बात करेंगे गोमुखासन करने के बाद हमें कौन से आसन करने चाहिए अंत में, जिससे हमारा शरीर फ्लेक्सिबल होगा और हमें उस गोमुखासन करने के गैर फायदे नहीं होंगे। तो आपको गोमुखासन करने के बाद आपको अर्ध मत्स्य दासन करना चाहिए, गरुड़ासन करना चाहिए, मरीच्यासन करना चाहिए, पद्मासन करना चाहिए और पश्चिमोत्तासन करना चाहिए।
तो आज के इस एपिसोड में हमने जाना कंधे संबंधित योग का दूसरा एपिसोड था, उसमें हमने आग एक पर्टिकुलर योग के बारे में जाना जिसका नाम था gomukhasana, और हमने जाना कि gomukhasana कैसे तरीके से किया जाए और उसके क्या फायदे हैं और क्या गैर फायदे हैं। तो आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करो, इस वीडियो को लाइक करो और बेल आइकन को क्लिक करो, जिससे आगे आने वाले हेल्थ रिलेटेड वीडियो की माहिती आपको मिलती रहे।